खन्य जंगल वाली पहाडियों से बीच बीच में आवाजें गूंचती रहती है। इन धुंद भरी उची पहाडियों में ये आवाज किसानों के आपस में पाच्चित करने का सांकेतिक तरीका है। ये किसान पारमपरी खेती का आपनाते हैं, जिसे जाबो या रिजा कहते हैं। खेती किस पर्धती में में पीडियों से चली आ रही पारमपरी के अ उपियोग होता है। जिसमें वारिष के पानी को खेती के लिए कठा किया जाता है. Our 4 elders start drug farming in the hilly area. Really people work in the riverside. पहारों से घिरा होनी की वज़े से किकरुमा रेन शेडो यानी वर्षा विहीन छेटर में आता है पहारी की चोटी परिस्थित इस गाउं में पानी की कमी हमेशा बनी रहती है इससे निपटने के लिए गाउं के लोगों ने एक चटिल कृश्री प्रणाली विक्सित की जो वर्षा, घन्य जंगलों, कृत्रिम नालों, तालाबों और गृत्वा करशन के सिध्धान्त पर निर्वर है जंगलों में हर संभावित जलग्रहन छेतर से लोग ऐसे नाले बनाते हैं जो तालाबों तक पानी पहुंचाते हैं इस प्रणाली को स्थानिय तोर पर रिजा कहा जाता है Channells these are very important for RZA purpose so where there is a channel we have to clean it during the dry season and during April, March and April and even footpaths also have to we have to clean because footpaths easily get water when the rain comes, rainfall comes आधी कुचाई पर बने भंडारन तालावों से सक्री नालियों के जरिये नीचे धान के खेतों को पानी की आपूरती की जाती है और गुरुत्वा करसंद बल को एक सहयोगी के तौर पर उपयोग किया जाता है खेतों की सिचाई का समय होने तक नालियां मिट्टी और पत्थरों से बंद रहती है किक्रूमा में 200 से अधिक तालाव हैं जिसकी मदद से किसान मिलकर आसपास के खेतों के सिचाई करते हैं लोग इसी प्रणाली का उपयोग कर फल, सबजियां, डालों की खेती और मचली पालन भी करते हैं inning the Series a farming we can produce our own harvest, which is enough for us for the whole year and sometimes we we have an excess which we have in excess we keep the store it. Sometimes, in some seasons we are not able to cultivate all our plots. our plots of land if there is less rain. during that time we can use all those extras which we have stored. Last year, from previous year mostly we use natural occurring fertilizers. वास्तब में बहता हुआ पानी खेतों में खात भी ले जाता है क्योंकि इसे पश्वों के रहने के स्थान से होकर प्रवाहित किया जाता है हलाकि रिजा प्रणाली का उप्यों गाउं में छोटे से हिस्से पर ही होता है पर यह पानी के कमी के लिए पारंपरिक समाधानों के महत्य को दिखाता है विल बी फीसिबल फोर दोस विलेजेश विच दो नॉट है नेचरल सॉर्स ऑफ वटर एंड डिपेंज ऑन्ली और रेंफॉल किकरोमा में स्वधेशी और टिकाव क्रशी पधती को सरकार द्वार मानेता दी गई है इसे संभावित अन्य प्रभावी शेत्र आधारित सनरक्षन उपाई या OECM माना गया है जो जय विबित्ता सनरक्षन में मदद करने वाले प्रबंधन तरीकों में से एक है कर दो सरकार दो